और रोशनी किचन में आपका स्वागत है। चलो इस वीडियो में हम छोला पनीर को रेसिपी शेयर करने वाले हैं। चलो वीडियो शुरू करते हैं। इसके लिए हम लोग सौ ग्राम काबुली चना लिए हैं, रात भर के लिए भिगो कर रख दिए थे। देख सकते हैं अच्छे से फूल गया है। चलते हैं गैस की तरफ। इधर एक पतीला चढ़ाए हैं, उसमें पानी डाल दिए हैं। काबुली चना और आलू हम इसमें डाल देंगे। डालकर इसे ढककर आठ से दस मिनट तक इसको अच्छे से उबाल लेंगे। देख सकते हैं एक हम लोग काबुली चना को चेक कर दिखाते हैं। देख सकते हैं अच्छे से सीज गया है। इस तरह हम लोग आलू को ऐसे हम लोग छोटे छोटे टुकड़ों में कर लिए हैं। सौ ग्राम हम लोग पनीर लिए हैं। अब चलते हैं गैस की तरफ। इधर मेरा तेल गरम है, इसमें हम लोग पनीर को ऐसे डालकर ऐसे चार से पाँच मिनट तक ले अच्छे से इसको फ्राई कर लेंगे। देख सकते हैं हमारा फ्राई हो गया। इस तरह से हम लोग निकाल लेंगे। इसी तरह हम लोग सारे पनीर को निकाल लेंगे। इधर मेरा तेल गरम है। दो तेज़पत्ते कटी हुई हरा मिर्च, अदरक लहसुन का हम लोग दरदरा कूट लिए हैं। इसमें डालकर इस बड़ा साइज का हम लोग प्याज को कटिंग कर कर डाल देंगे। डालकर इस तरह से हम लोग का मिक्स करना है तीन से चार मिनट तक ले। एक स्पून हल्दी पाउडर, एक स्पून जीरा पाउडर, एक स्पून धनिया पाउडर, एक स्पून लाल मिर्च पाउडर, स्वाद के अनुसार नमक, सभी सामान डालकर इसे हम लोग मिक्स कर लेंगे। चार से पाँच मिनट तक अच्छे से भून लेंगे। देख सकते हैं जो हमारे काबुली चना और आलू पनीर है, इसको इसमें डालकर हम लोग का ऐसे हम लोग का मिक्स कर लेना है। इसको ढककर बीच बीच में से चलाते रहेंगे चार से पाँच मिनट तक ले। देख सकते हैं इसमें हम लोग पानी डालकर अपने ज़रूरत के हिसाब से कम या ज़्यादा पानी डाल सकते हैं। इसे हम लोग मिक्स कर लेंगे ढककर आठ से दस मिनट तक ले और इसको पका लेंगे। एक बड़ा साइज का हम लोग टमाटर लिए हैं, इस छोटे टुकड़ों में कटिंग कर कर इस तरह से हम लोग डाल देंगे। तो हम लोग हरा धनिया को भी कटिंग कर कर इस तरह से हम लोग डाल देंगे। इसको हम लोग मिक्स कर लेंगे। देख देख सकते हैं मेरा छोला पनीर रेडी है। आप भी बनाइए, मुझे कमेंट बताइए कि आपका छोला पनीर कैसा बना।